Hello everyone, welcome back to our channel. मेरा नाम अंशुल है। चले देख लेते हैं कल के लिए क्या price action हो सकता है और मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। सबसे पहले देख लेते हैं Nifty. Nifty ने फ्राइडे के दिन एक फ्लैट ओपनिंग देख के जो ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी के पास एक लेवल जो था, इस लेवल का एक सपोर्ट लेता हुआ ऊपर के डायरेक्शन में गया। पर ये जो ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड का जो लेवल था, इस लेवल पे एक रेजिस्टेंस लेके ऑलमोस्ट सेकेंड हाफ से पूरा रेंज बाउंड रहा। जो सैटरडे के दिन भी एक स्पेशल trading सेशन हुआ, उस दिन भी एक स्लाइट गैप अप ओपनिंग देखने को मिला, पर यही ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड लेवल पे ही एक साइडवेज होता हुआ नजर आया। अगर हम Nifty का OI देखते हैं तो ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड पे अभी भी स्लाइट कॉल राइटिंग के साथ एक डोमिनेशन देखने को मिल रहा है, पर यहाँ पे पुट राइटिंग बढ़ता हुआ नजर भी आ रहा है। अगर डाउन साइड देखते हैं तो इमीडिएटली ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड और थ्री हंड्रेड पे भी अच्छा खासा पुट राइटिंग के साथ एक सपोर्ट दिख रहा है। ऊपर के डायरेक्शन में सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड के लेवल्स पे माइनर कॉल राइटिंग देखने को मिल रहा है, जो एक वीक रेजिस्टेंस जैसे देखने को मिल सकता है। अगर हम चार्ट पे वापस आके Nifty का डेली चार्ट देखते हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक जो फॉल था, ये जो ट्रेंड लाइन बनता हुआ नज़र आ रहा है ट्वेंटी वन एट हंड्रेड के पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेके Nifty ने एक रिवर्सल दिया है और फिर से एक अप ट्रेंड में नज़र आ रहा है, जहाँ पे डायरेक्टली जो ट्वेंटी टू एट हंड्रेड का ए टी एच लेवल है, ये लेवल एक रेजिस्टेंस जैसे बिहेव कर सकता है। और इसके ऊपर भी देखते हैं तो डायरेक्टली एक नया ऑल टाइम हाई बनाता हुआ ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का जो लेवल है, एक न्यू ए टी एच यहाँ पे टच कर सकता है। अगर हम वापस पंद्रह मिनट चार्ट पे आते हैं और एनालाइज करते हैं तो जो सैटरडे का रेंज था प्लस जो फ्राइडे का एक लो था ट्वेंटी टू फोर फिफ्टी के पास, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Nifty के लिए। अगर Nifty इस रेंज में खुल के ऊपर के डायरेक्शन में जाता है तो ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड के पास एक माइनर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, और अगर इसके ऊपर भी निकलता है तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी टू एट हंड्रेड के पास ही एक अगला रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसी लेवल से एक शार्प फॉल देखने को मिला था, पर एक माइनर रेजिस्टेंस ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड के पास भी ले सकता है। अगर Nifty डाउन साइड आता है या फिर एक वीकनेस दिखाता है तो इमीडिएटली ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी के पास एक सपोर्ट लेवल है, जहाँ से फ्राइडे के सेशन में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिया था, और ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड के पास एक सपोर्ट लेवल अवेलेबल है। अगर गैप डाउन देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं ये लेवल एक वॉलेटाइल लेवल देखने को मिल सकता है, एक वॉलेटाइल रेंज जैसे देखने को मिल सकता है, और इमीडिएटली सपोर्ट भी है नीचे की तरफ ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड के पास, जहाँ से Nifty फिर से एक रिवर्सल देके जो गैप है ये गैप क्लोज करने जा सकता है। अगर Nifty में गैप अप ओपनिंग आता है तो कहीं ना कहीं एक माइनर रेजिस्टेंस ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड से लेके ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड का जो रेंज है, ये एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा। अगर Nifty इस रेंज का ब्रेकआउट देता है तो हायर लेवल्स टेस्ट करने जा सकता है। अगर हम Bank Nifty की तरफ देखते हैं, फ्राइडे और सैटरडे के सेशन में पूरा दिन रेंज बाउंड रहा, जहाँ पे फोर्टी एट टू हंड्रेड लेवल और फोर्टी एट थाउजेंड का जो लेवल था, ये रेंज में पूरा दिन साइडवेज रहा। अगर हम OI देखते हैं तो 48,000 पे एक स्ट्रॉन्ग पुट रेटिंग के साथ, हाईएस्ट पुट रेटिंग के साथ एक सपोर्ट जैसे दिख रहा है, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जैसे दिख रहा है। ऊपर के डायरेक्शन में 48,200 पे जहाँ पे क्लोज हुआ है, यहाँ पे स्लाइट कॉल डोमिनेशन देखने को मिल रहा है, एक माइनर रेजिस्टेंस जैसे दिख रहा है। ऊपर के डायरेक्शन में जो 48,500 का लेवल और 49,000 का जो राउंड लेवल्स है, ये दो लेवल्स पे एक, एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अगर हम Bank Nifty का डेली चार्ट देखते हैं तो Bank Nifty का भी कहीं ना कहीं यही ट्रेंड लाइन में सपोर्ट लिया है, कहीं ना कहीं 47,000 के पास। अगर हम Bank Nifty का वन डे चार्ट देखते हैं तो ये इतना बुलिश नहीं है जितना Nifty बुलिश है, पर इवेंचुअली Nifty के साथ ही यहाँ पे एक बाइंग मोमेंटम देखने को मिल रहा है, जहाँ पे ये जो एक फॉल था इसका जो विक छोड़ा है ये एक लेवल एक रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा 48,400 48,500 के पास। अगर इसके ऊपर निकलता है तो डायरेक्टली 49,200 का लेवल और जो एटीएच लेवल है 50,000 का, ये लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा, एक मेजर राउंड लेवल रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा। अगर हम 15 मिनट चार्ट पे वापस शिफ्ट होते हैं तो ये जो 48,200 से लेके 48,000 का जो रेंज है, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty इस रेंज का ब्रेकआउट देता है तो कहीं ना कहीं 48,500 के पास एक अगला रेजिस्टेंस लेवल है जहाँ पे एक स्विंग अवेलेबल है। अगर हम इसके ऊपर देखते हैं तो डायरेक्टली जो 49,000 का लेवल है, ये लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा, जहाँ से एक शार्प फॉल Bank Nifty में देखने को मिला था। अगर Bank Nifty में गैप अप भी खुलता है तो कहीं ना कहीं 48,500 से लेके 48,200 का जो रेंज है, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा। अगर फिर से ये रेंज से फिर से ऊपर के डायरेक्शन में जाता है तो सेम 49,000 का जो लेवल है, ये लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा। अगर हम डाउन साइड देखते हैं तो ये जो लो है 48,000 का, पहले यही लो एक मेजर सपोर्ट की तरह काम करेगा, एक राउंड लेवल सपोर्ट की तरह काम करेगा, जहाँ पे हमें एक मेजर पुट राइटिंग भी देखने को मिल रहा है। अगर Bank Nifty इस लेवल का ब्रेकडाउन भी देता है तो इमीडिएटली 100 पॉइंट्स 200 पॉइंट्स डाउन पे एक फिर से एक सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। अगर Bank Nifty में गैप डाउन आता है तो कहीं ना कहीं ये रेंज में अगर गैप डाउन देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं यही रेंज में एक डिमांड जोन बनता हुआ नजर आ सकता है, जहाँ पे Bank Nifty इस रेंज में ही कहीं सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की तरफ गैप क्लोज करने जा सकता है। अगर नीचे भी आता है, थोड़ा सेल ऑफ भी देखने को मिलता है तो 47,500 के पास एक मेजर सपोर्ट लेवल है, जहाँ से एक sharp buying momentum Bank Nifty में देखने को मिला था। तो ये होगा हमारा एनालिसिस कल के लिए। Thank you.